नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल DIGI EDUCATION में। आज मैं आपको 1 से 15 जनवरी के बीच के बहुत ही महत्वपूर्ण Current Affairs लेके आया हूं। तो आइए देखते हैं question number one. Question number one है, हाल ही में किस देश ने कोरल रीफ को प्रदूषित होने से बचाने के लिए देश में सन स्क्रीन पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो यह पलाऊ देश। क्वेश्चन नंबर टू, श्रम मंत्रालय ने कर्मचारियों की शिकायतों के समाधान और जमीनी स्तर पर श्रम कानूनों के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए किस नाम से पोर्टल लॉन्च किया है? तो यह संतुष्ट नाम से पोर्टल लॉन्च किया है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, आरबीआई ने किस नाम से एक मोबाइल ऐप जारी किया है जिसकी मदद से दृष्टिबाधित लोग भी करेंसी नोट का मूल्य जान सकेंगे? तो इस ऐप का नाम है मनी। क्वेश्चन नंबर फोर, रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ को किस वर्ष की अधिकतम आयु तक सेवा देने के लिए नियमों में संशोधन किया है? तो यह पैंसठ वर्ष। क्वेश्चन नंबर फाइव, मिशन गगनयान के लिए भारतीय वायुसेना से कितने लोगों को चुना है? तो ये चार लोगों को चुना गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, किस फिल्म को 92वें ऑस्कर अवार्ड के नामांकन चुने जाने के लिए बेस्ट फीचर फिल्म की श्रेणी में शामिल किया गया है? तो यह है द लास्ट कलर, और ये बनारस की विधवाओं के ऊपर ये मूवी बनी हुई है, the last colour. Question number seven, किसे संगीत कला निधि पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो एस सौम्या जी को सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर एट, कारगिल युद्ध में अपने बेहतरीन प्रदर्शन के लिए पहचाने जाने वाला किस लड़ाकू विमान को भारतीय वायुसेना ने रिटायर कर दिया गया है? से रिटायर कर दिया गया, तो ये मिग्स 27 को। Question number nine, Indian railway ने रेलवे सुरक्षा बल का नाम बदलकर क्या रख दिया है? तो भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा रख दिया गया है। क्वेश्चन नंबर टेन, भारत और किस देश ने हाल ही में अपने अपने परमाणु ठिकानों की सूची का आदान प्रदान किया है? ठीक, तो ये पाकिस्तान के, के साथ। क्वेश्चन नंबर अलेवन, किस राज्य सड़क परिवहन कॉरपोरेशन ने महिलाओं की सुरक्षा हेतु दामिनी नामक हेल्पलाइन लॉन्च की? तो ये उत्तर प्रदेश सरकार ने। Question number twelve, golden globe award 2020 में किस फिल्म को फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का पुरस्कार दिया गया? तो यह है 1970 फिल्म को। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कौन सा खिलाड़ी एक ओवर में सिक्स छक्के मारने वाला विश्व का सातवां बल्लेबाज बना? तो ये लियो कॉटर बने हुए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, किस दिन प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय ब्रेल दिवस मनाया जाता है? तो यह चार जनवरी को हर साल मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, भारतीय ऑलराउंडर ने 4 जनवरी 2020 को क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की। तो यह इरफान पठान ने। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, केंद्र सरकार द्वारा कितने मीडिया संस्थानों के लिए पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान की घोषणा की गई है? तो यह 40 मीडिया संस्थानों के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, उस ईरानी जनरल का क्या नाम है जिसे हाल ही में अमेरिका द्वारा ड्रोन मिसाइल हमले में निशाना बनाया गया? तो उनका नाम है general Qasem Soleimani. Question number eighteen, किस दिन सावित्रीबाई फुले की वन एटी नाइनवीं जयंती मनाई गई? ये तीन जनवरी 2020 को। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, विज्ञान को लोकप्रिय बनाने के लिए किस वैज्ञानिक को वर्ष 2020 के इंदिरा गांधी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह आर रामानुजम को सम्मानित किया गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, उमारो सिसोको को उमारो सिसोको को किस देश के प्रधानमंत्री सॉरी राष्ट्रपति चुने गए? ठीक, तो ये है गिनी बिसाऊ देश के उमारो सिसोको चुने गए हैं राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, सौरभ चौधरी ने सिक्सटी थ्रीवीं राष्ट्रीय निशानेबाजी चैंपियनशिप में पुरुष वर्ग में कितने मीटर एयर पिस्टल इवेंट में स्वर्ण पदक जीता? तो ये दस मीटर एयर पिस्टल इवेंट में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, किस देश ने अमेरिका के साथ बढ़ते तनाव के बाद घोषणा की है वे 2015 के परमाणु समझौते के तहत लागू की गई पाबंदियों का पालन अब नहीं करेगा? तो ये ईरान देश है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, हाल ही में किस राज्य ने अपने भूमि रिकॉर्ड को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के पोर्टल वेब से वेब पोर्टल से एकीकृत करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो यह है महाराष्ट्र। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, देश में टीकाकरण को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार के किस मिशन के दूसरे चरण की शुरुआत की? तो यह Indradhanush two point zero. Question number twenty five, Australia के जंगलों में लगी आग से किस वनीय प्रजाति की आधी आबादी समाप्त होने का दावा किया गया है? तो यह koala. Question number twenty six, किस राज्य में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष उड़ान प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो यह कर्नाटक में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, किस भारतीय खिलाड़ी ने इंग्लैंड में हेस्टिंग्स अंतर्राष्ट्रीय शतरंज कांग्रेस का खिताब जीता? तो यह है P Mangesh Chandran. Question number twenty eight, किस देश में हाल ही में बोइंग तीन सौ सैंतीस आठ सौ विमान क्रैश हो गया जिससे उसमें सवार सभी लोग मारे गए? तो यह है ईरान। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, Uttar Pradesh सरकार ने किस शहर में तीन सौ चौंतीस करोड़ रुपए की लागत से शहीद अशफाकुल्ला खान के नाम पर एक चिड़ियाघर का निर्माण करने का घोषणा किया है? तो यह गोरखपुर में। क्वेश्चन नंबर थर्टी, पांचवें एशिया प्रशांत ड्रोसोफिला अनुसंधान सम्मेलन का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो यह पुणे में किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, ईरान ने हाल ही में किस देश की सभी सेना को आतंकवादी घोषित किया है? तो यह अमेरिका को। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, किस स्थान पर भारत का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो यह भागलपुर में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, भारत के किस देश, किस पड़ोसी देश ने तटीय इलाकों में सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो यह बांग्लादेश ने। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किस व्यक्ति पर आधारित पुस्तक कर्मयोद्धा ग्रंथ का हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह द्वारा उद्घाटन किया गया? तो यह नरेंद्र मोदी जी के ऊपर यह पुस्तक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, किस दिन प्रत्येक वर्ष प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है? तो यह है नौ जनवरी। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारतीय मूल की किस लेखिका को हाल ही में यूके चिल्ड्रन बुक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह है Jasbinder Bilan. Question number thirty seven, NASA के उपग्रह टेस ने हाल ही में पृथ्वी के आकार के किस ग्रह की खोज की है जिस पर जीवन की संभावनाएं भी जताई गई हैं? तो यह है T O I seven hundred D. Question number thirty eight, किस दिन विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है? तो यह दस जनवरी को हर साल मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, हाल ही में घोषित मिताली राज की बायोपिक शाबाश मिठू के निर्देशक कौन है? तो यह Rahul Dholakia. Question number forty, March 2020 में आयोजित होने वाली अंतर्राष्ट्रीय नौसेना कार्यक्रम मिलन की मेजबानी कौन सा भारतीय शहर करेगा? तो यह है विशाखापत्तनम। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, हाल ही में एक नए अध्ययन में पूर्व भारत और किस देश के क्षेत्र में बहने वाली गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदी के डेल्टा का जल स्तर इस सदी के अंत तक 1.4 मीटर तक बढ़ने का अनुमान लगाया गया है? तो यह है बांग्लादेश। क्वेश्चन नंबर 42, अमेरिका के अटॉर्नी जनरल विलियम बर ने शिकागो के लिए किसे जज के पद पर नियुक्त किया है और तथा वे भारत के गोरखपुर से संबंध रखती हैं? तो यह है Samiya Naseem. Question number 43, किस दिन कैफी आजमी का 101वीं जयंती मनाई गई? तो चौदह चौदह जनवरी को। क्वेश्चन नंबर 44, ईरान की एकमात्र महिला ओलंपिक पदक विजेता का क्या नाम है जिन्होंने हाल ही में देश छोड़ने की घोषणा की है? तो उनका नाम है Kimia Alizadeh. Question number forty five, Kolkata ports का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो श्याम प्रसाद मुखर्जी पोर्ट रखा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स, किस क्रिकेटर को बीसीसीआई के पाली उमरीगर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो यह है जसप्रीत बुमराह को। क्वेश्चन फोर्टी सेवन, भारतीय सेना दिवस मनाया जाता है, किस दिन मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को हर साल मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट, किसे ही हाल में, किसे हाल में रिजर्व बैंक का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया है? तो यह माइकल देवव्रत पात्रा को किया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, आईसीसी द्वारा किसे वर्ष 2019 का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया है? तो ये बेन स्टोक्स को चुना गया है। Question number fifty, economics intelligence unit की रैंकिंग के अनुसार किस राज्य का शहर मलप्पुरम विश्व के सबसे तेजी से बढ़ते शहरी क्षेत्र में से एक है? यह केरल। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, राष्ट्रीय जल नीति ड्राफ्ट समिति का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो यह डॉक्टर मिहिर शाह को नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों, इस प्रकार के Current Affairs को वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए, जिससे कि हमारे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। धन्यवाद।